Hi guys, welcome back to A S study group. आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए रागा का प्रेक्टिस सेट पार्ट फोर लेकर आया हूं। दोस्तों, आप लोगों का प्यार और सपोर्ट मिल रहा हो, आप सभी लोगों का शुक्रिया। और जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करते समय पास में आएगा बेल आइकन बन के उसे ऑल पर जाकर प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, आपके जितने भी दोस्त हैं और व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप हैं, तो वहाँ पे भी आप वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और वीडियो देखने से पहले एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताएं। पहला प्रश्न है दोस्तों हमारा, सहायक संधि किसने लागू की है? Option A Lord Wellesley, option B Lord Dalhousie, option C Lord Curzon, option D Lord Cornwallis. ठीक है, जो सहायक संधि है ये लॉर्ड वेलेजली ने लागू की थी। ठीक, अगला प्रश्न है, गर्मियों में लोलक की लंबाई बढ़ जाने पर उसका आवर्तकाल के क्या होगा, मतलब कैसा होगा? तो ऑप्शन ए बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी घट जाएगा, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन डी ये सभी। दोस्तों, जब गर्मियों में लोलक की लंबाई बढ़ जाती है तो उसका आवर्तकाल भी बढ़ जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच की सीमा रेखा है? ऑप्शन ए है पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान, ऑप्शन सी है भारत एवं म्यांमार, ऑप्शन बी है भारत एवं चीन, ऑप्शन डी है भारत एवं बांग्लादेश। दोस्तों, तो इसमें सही है मेरा ऑप्शन बी भारत एवं चीन की जो <clears throat> रेखा है, सीमा रेखा, उसे मैकमोहन रेखा कहते हैं। अगला प्रश्न है, कोशिका का शक्ति केंद्र किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है माइटोकॉन्ड्रिया, ऑप्शन बी है लाइसोसोम, ऑप्शन सी केंद्रक, ऑप्शन डी गोल्जी काय है। ठीक है दोस्तों, इसमें सही होगा मेरा ऑप्शन ए माइटोकॉन्ड्रिया। जो कोशिका का <clears throat> शक्ति केंद्र है उसे माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। ठीक है, प्रश्न हो सकता है आपसे घुमा के पूछ दिया जाए कि माइटोकॉन्ड्रिया का शक्ति केंद्र किसे कहा जाता है, तो कोशिका को कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों, किस प्रकार की मेमोरी सामान्यतः टेम्परेरी या वोलेटाइल, ठीक है, वोलेटाइल स्टोरेज कहते हैं। ठीक, option A RAM, option B flash memory, option C virtual memory, option D ROM. तो इसमें सही होगा ऑप्शन ए रैम। ठीक है, जो रैम है इसे टेम्परेरी या वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक लंबी तटरेखा किस राज्य की है? ऑप्शन ए है Andhra Pradesh, option B Tamil Nadu, option C Gujarat, option D Maharashtra. दोस्तों, तो इसमें सही होगा मेरा ऑप्शन सी गुजरात। जो गुजरात राज्य है सबसे लंबी तटरेखा इसकी अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? Option A New Delhi, option B Kolkata, option C Chennai, option D Mumbai. जो आरबीआई का मुख्यालय है, हेडक्वार्टर, वह है मुंबई में है। अगला प्रश्न है, वायुयान के ट्यूबों में कौन सी गैस भरी जाती है? ऑप्शन ए है हीलियम, ऑप्शन बी आर्गन, option C neon, option D radon. दोस्तों तो इसमें सही होगा मेरा option C neon. Neon gas वायुयान की ट्यूबों में भरी जाती है। अगला प्रश्न है, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्वी तट पर, और ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पश्चिमी तट पर, और ऑस्ट्रेलिया ऑप्शन सी है ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर, ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी तट पर। दोस्तों तो इसमें सही होगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्वी तट पर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में उल्लिखित मूल कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं? जो मूल कर्तव्य हैं, ऑप्शन ए है रूस, ऑप्शन बी है Germany, option C France, option D चीन। जो मूल कर्तव्य लिए गए हैं वे रूस से लिए गए हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, साधारण ब्याज की एक निश्चित दर से कोई धन दस वर्ष में अपने से तीन बट्टा दो गुना हो जाता है तो ब्याज की दर क्या है? तो ब्याज की दर आपसे पूछी गई है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे। यहाँ पर फॉर्मूला होता है जब भी आर परसेंट हम निकालते हैं, ठीक है, आर परसेंट, तो इसका फॉर्मूला है आर परसेंट बराबर एन माइनस वन, ठीक, एन माइनस वन कोष्टक में, और इंटू कर देंगे हम यहाँ पर सौ का, किसका कर देंगे, सौ का गुणा कर देंगे, और बटे में इसका समय, जो समय दिया दस वर्ष, इसका भाग लगा देंगे टी, ठीक, ये हो जाएगा आपका टी। अब इसकी जगह हम जो मान एन जो तीन बटा दो दिया है इसे हम एन मान लेंगे, और ये दस वर्ष दिया है इसे हम टी मान लेंगे। देखिए किस प्रकार से मानते हैं इसे, ठीक। <clears throat> तो फॉर्मूला एन माइनस वन है, तो यहाँ लिखेंगे तीन बटे दो और माइनस वन की जगह वन लिख देंगे यहाँ पर, और ये कोष्टक के अंदर तो कोष्टक लगा देंगे, गुणा सौ का कर देंगे यहाँ पर, और बटे टी दस का भाग लगा देंगे दोस्तों। जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गई, और ये दो का गुणा जब हम दो का गुणा इधर करेंगे, दो का एक में इसमें, तो हो जाएगा दो एक कम दो, तीन में से दो घटाएंगे तो बचेगा हमारे पास कितना, एक बचेगा, ठीक है। देखिएगा दोबारा आपको फिर बता रहा हूँ, जब तीन में से दो घटा दिए हैं तो हमारे पास एक बचा और नीचे बटे दो, और इधर बचे हुए हैं सौ, ठीक, सौ और बटे इधर दस, जो टी है समय दस बस, ये इस जीरो से ये जीरो कैंसिल कर दी, दो एकम दो, दो पंचे दस, यानी कि पाँच परसेंट are निकली जाके आपकी, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन ए है वो मैच कर रहा है। अगला प्रश्न है, एक कक्षा में 80 बच्चों का औसत आयु 15 वर्ष है, इनमें से 15 बच्चों के समूह की औसत आयु 16 वर्ष है तथा कक्षा के 25 बच्चों की औसत आयु 14 वर्ष है, तो कक्षा के बच्चों की औसत, कक्षा के शेष बच्चों की औसत आयु कितनी है। चलो दोस्तों इससे बताता हूँ कैसे करेंगे। जो कक्षा के 80 बच्चे दिए इनका सबसे पहले हम क्या करें, योग निकालेंगे, ठीक है। तो चलो योग निकाल लेता हूँ। सबसे पहले इसका योग में लिखेंगे पहले 80 गुणा 15 दिए तो ऐसे लिख लेंगे 80 गुणे 15, ठीक है। अब अब 80 और 15 का हम गुणा कर देंगे तो मेरे पास ही हो जाएगा पंद्रह जीरो करेंगे पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यानी कि बारह सौ हो गए जाके, ठीक है ये। और अगला दिया हुआ है पंद्रह बच्चों <clears throat> पंद्रह बच्चों की औसत आयु सोलह वर्ष है, ठीक है, सोलह वर्ष है ये, तो कर देंगे पंद्रह इंटू सोलह। जब पंद्रह इंटू सोलह कर देंगे तो इसका गुणा करेंगे सोलह पंचे अस्सी और हासिल लगे आठ, सोलह सोलह एकम सोलह, सोलह और, और आठ जोड़ देंगे तो हो जाएगी चौबीस, यानी कि दो सौ चालीस हो गए जाके ये। अब इधर पच्चीस बच्चों का जो औसत आयु चौदह वर्ष दिया हुआ, इधर देखिए यहाँ पे ये दिया हुआ गया है पच्चीस वर्षों का औसत चौदह वर्ष है, ठीक है। तो अब पच्चीस का हम गुणा कर देंगे चौदह में जाकर, जब पच्चीस का चौदह में गुणा करेंगे तो ये बन जाएगा जाके चौदह पंचे सत्तर, हासिल लागी सात, तो चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस और सात हो जाएगा पैंतीस, ठीक है, तीन सौ पचास। अब पूछे गए हैं कि टोटल बच्चे हैं कितने, अस्सी, और पंद्रह और पच्चीस बच्चों को अलग दिया औसत। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो पंद्रह पच्चीस बच्चे हैं ये हम जोड़ देंगे एक तरफ, और इनका जो औसत आया निकल के योग आया इनको जोड़ देंगे। चलो जोड़ देते हैं, जीरो की जीरो और पाँच चार नौ, तीन दो पाँच, पाँच सौ नब्बे हो गया इधर, पाँच पाँच दस, दो एक तीन चार हो गए, यानी चालीस बच्चे हो गए। कितने हो गए, चालीस, इधर हो गए नब्बे। आगे देखिएगा यहाँ पर ये पाँच सौ नब्बे चालीस बच्चों का योग निकल आया है, ठीक है। और अस्सी बच्चों को आपको दिया कितना गया, बारह सौ, ठीक, अभी बारह सौ निकाल के दिखाया आपको। और एक चीज देखिएगा, जो पाँच सौ नब्बे निकल गया है तो उसमें से हम पाँच सौ नब्बे घटा देंगे, ठीक है। जब हम बारह सौ में से पाँच सौ नब्बे घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा जाके जीरो जीरो, यानी कि एक बचा, यानी छः सौ दस, यानी कि छः सौ दस बचे हैं। अब ये छह सौ दस किसके निकल के आए हैं, जो पंद्रह बच्चे और पच्चीस बच्चे थे उनका, मतलब चालीस बच्चों का निकल के आया कितना है, छह सौ दस, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल हो गया है। इधर आपका कितना बचा हुआ है, इधर आपका बचा हुआ है <clears throat> इकसठ, ठीक है। तो इकसठ में हम क्या करेंगे, इकसठ में भाग दे देंगे कितने का, चार का। जब हम चार का इकसठ में भाग लगाएंगे तो ये हो जाएगा चार एकम चार, पंद्रह चौकू साठ होता, पहले पता आपको पंत काटना है, पंद्रह चौकू साठ, तो पंद्रह हो गए। और यहाँ ये बचा एक, फिर यहाँ पॉइंट लगा के दिया, ठीक है, फिर एक जीरो हो गया, चार दूनी आठ, और इधर कितना बचा है जीरो, यानी चार बचे उधर, पाँच चौक बीस, यानी पचम पच्चीस हो गई, यानी पंद्रह दशमलव पच्चीस। तो पंद्रह दशमलव पच्चीस हमारा ऑप्शन ए में मिल गया है, तो हमारा ऑप्शन ए इसमें सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी वस्तु पर दलाली चार परसेंट से बढ़कर, ठीक है, पाँच परसेंट होने पर एक दलाल की आय अपवर्तित रहेगी, उसके व्यापार में कितने प्रतिशत की कमी आई। देखो दोस्तों इसे भी करता हूँ, देखिएगा। पहले मान लो उसने व्यापार किया सौ पर, कितने पर किया, पहले किया जो व्यापार वो सौ पर किया था, और बाद में उसने व्यापार किया कितने पर, एक्स पर किया व्यापार, ठीक। अब पहले दलाली कितनी आई, चार परसेंट बढ़ बढ़ा, ठीक है, पाँच परसेंट होने पर एक दलाल की आय अपवर्तित रहेगी, ठीक है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, पाँच परसेंट होने पर, तो मतलब कितने बाद की बात कर रहे हो, बाद में है, पहले सौ पे चार परसेंट बढ़ी तो और पाँच परसेंट बढ़ी एक्स बढ़ी जाके जो बाद में व्यापार किया उसमें, तो हम इसे इस तरीके से लिख देंगे एक्स गुणे पाँच परसेंट बराबर ये कितने था, चार परसेंट जो बढ़ी थी उसके लिए बराबर था, ठीक है। तो क्या करेंगे, जब हम एक्स का पाँच परसेंट करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स गुणा पाँच बटा सौ, ठीक, और ये बराबर कितने के है, चार के। अब सौ का सीधा हम चार में गुणा कर दें यहाँ पे, ठीक, सौ का जब हम गुणा कर देंगे चार में तो इधर ये हो जाएगा जाके एक्स चार सौ, ठीक है। इधर कितना गुणा पाँच में ये थे तो यहाँ से ये पाँच हटाओ, ये पाँच यहाँ पहुंचाओ पहले, ठीक है। एक्स बराबर चार सौ बटे पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, मतलब एक्स बराबर कितना अस्सी निकल के आ गया, ठीक है। एक्स का मान अस्सी। ये कब है, ये कब निकल के आया, जब बाद में व्यापार किया, और पहले कितने पे सौ पे था, बाद में ये निकल के आया अस्सी, तो सौ में से जब हम अस्सी घटा देंगे इधर तो कितना बचेगा, बीस बचेगा आपका। तो ऑप्शन डी इसमें सही है, बीस परसेंट। अगला प्रश्न दोस्तों, दो संख्याओं के योगफल तथा गुणनफल क्रमशः बारह और पैंतीस हैं, इन संख्याओं के व्युत्क्रमों का योगफल कितना होगा। ऑप्शन ए है एक बटा तीन, ऑप्शन बी है एक बटा पाँच और ऑप्शन सी बारह बटे पैंतीस, ऑप्शन डी पैंतीस बटे बारह। चलो दोस्तों इसे भी करता हूँ कैसे है। ऑप्शन जो लोगों को आता है तो वो लोग ऑप्शन कर लें, हम तो आपको सीधा बेस बताएंगे कैसे करना है। कोई संख्या दी है, संख्या तो आपको मानना पड़ेगा, माना कि संख्या एक्स है और दूसरी संख्या वाई है, ठीक है। तो इसका <clears throat> जो इंटू दिया है वो आपको दिया है कितना, एक्स इंटू वाई बराबर पैंतीस, ठीक, और जो एक्स प्लस वाई है वो आपका दिया हुआ है बारह। अब करना क्या इसमें है कि व्युत्क्रमों का योग। अब व्युत्क्रम का मतलब होता है एक बटा, कोई संख्या है तो बटे में कर दे, एक बटे एक्स प्लस एक वन बटे वाई हो गया, ठीक है। और <clears throat> जब इसको सॉल्व करेंगे one upon x plus one upon y को, तो ये हो जाएगा आपका इस तरीके से। देखना दोस्तों एक सेकेंड, हाँ स्क्रीन थोड़ा ये गड़बड़ कर रहा, One upon x plus one upon y कुछ सॉल्व करके लाएंगे, इन दोनों का एलसीएम लेंगे एक्स वाई का, तो एलसीएम हो जाएगा एक्स और वाई। एक्स का भाग जब एक्स में देंगे तो एक्स एक्स कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर आ गया वाई आपका, और इधर वाई का भाग वाई में देंगे तो कैंसिल हो गया, इधर हो जाएगा एक्स। तो मतलब एक्स प्लस वाई बोल दो या वाई प्लस एक्स बोल दो, बात एक ही है, ठीक है। अब इन दोनों का मान रख देंगे, मान कितना दिया है अभी मैंने बताया था, एक्स प्लस वाई बराबर बारह दिया हुआ ये देखिए, और एक्स इंटू वाई बराबर पैंतीस दिया हुआ है, तो बारह बटे पैंतीस लिख देंगे। तो इसमें हमारा ऑप्शन सी मैच हो रहा है, ठीक है, इसलिए हमारा ऑप्शन सी सही है। अगला प्रश्न दोस्तों, चौदह कारीगर चौदह कारीगर पांच दिनों में चार सौ खिलौने का निर्माण करते हैं, ठीक है। चौदह कारीगर हैं, पांच दिनों में चौदह खिलौना का निर्माण करते हैं, मतलब चौदह कारीगर पांच दिन काम करते हैं। काम शुरू करने के एक दिन बाद चौदह कारीगर और उनके साथ शामिल होते हैं, तो बचा हुआ काम भी कितने दिनों में पूरा करेंगे। चलो दोस्तों इसे भी देखिएगा, क्या करेंगे, जो पहले पाँच दिन चौदह जो कारीगर हैं काम करते हैं पाँच दिन, तो सबसे पहले हम एक दिन का निकाल लें, ठीक है, और कितना एक दिन में प्रोडक्ट बनाते हैं, पाँच दिन में चौदह खिलौना बना पाते हैं, पहले हम निकालें एक दिन में कितना ये बनाते हैं, ठीक है। तो एक दिन का निकालेंगे चौदह सौ बट्टे कर देंगे कितना पाँच, ठीक। जब चौदह सौ बटे पाँच करेंगे, पाँच का भाग लगाएंगे, चौदह सौ में कटेगा तो ये हो जाएगा आपका कट के आपका दो सौ अस्सी, कितना होगा दो सौ अस्सी हो जाएगा ये। और बच्चे खिलौना कितने हैं, एक दिन का खिलौना इतना है, अब चार दिन खिलौना कुछ और होंगे, चार दिन भी तो इन्होंने बनाए हैं, तो बच्चे खिलौना निकाल लें हम, तो चौदह सौ ठीक माइनस दो सौ अस्सी, कितना चौदह सौ माइनस दो सौ अस्सी कर देंगे तो ये निकलेगा कि ग्यारह सौ बीस, ठीक, ग्यारह सौ बीस आ गया इधर। और <clears throat> ग्यारह सौ बीस कब हुआ है, जब चौदह लोग काम कर रहे हैं चार दिन में, ठीक है, चौदह लोग काम कितना कर रहे हैं चार दिन में, तो ग्यारह सौ बीस प्रोडक्ट बना पाते हैं। और यही पांचवें दिन करते हैं तो मतलब <clears throat> दो सौ अस्सी और बढ़ जाता है एक दिन का काम, ठीक है। अब चौदह लोग पहले से थी और चौदह लोग फिर आ गए दोबारा काम करने के लिए, ठीक। और इधर एक दिन का प्रोडक्ट कितना निकला आया कि आपका हुआ दो सौ अस्सी प्रोडक्ट निकला एक दिन का, ठीक है। अब इन चौदह चौदह लोगों को जोड़ दे दोनों लोग कितने वो टोटल लोग हो गए आपके अट्ठाईस, अट्ठाईस लोग हो गए इधर। आप इधर आगे देखिएगा तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा M D H upon M M one D one upon H one W one इसी प्रकार M two D two upon H two W two, ठीक है। तो इसी तरीके <clears throat> मैन आदमी कितने हैं, ठीक है, चौदह हैं तो चौदह आदमी के लिख लेंगे गुणा, दिन कितने हैं पाँच हैं तो पाँच लिख लेंगे, ठीक। और गुणा और प्रोडक्ट कितना बना रहे हैं एक्स मतलब घंटे या मतलब हम दिन के हिसाब से उसे कर दे रहे हैं, ठीक है।
एक दिन में इतना बनाते हैं कितना, तो चार दिन का कितना निकल के आया था, ग्यारह सौ बीस निकल के आया था, तो ग्यारह सौ बीस कर देंगे। और कितना अब कितने के और आ गए हैं, चौदह लोग थे, अब आ गए हैं टोटल लोग कितने हो गए अट्ठाईस, चौदह लोग और आ गए, अट्ठाईस लोग हो गए हैं, ठीक है। और एक कितना प्रोडक्ट तैयार करते हैं चौदह लोग, चौदह करते हैं पाँच दिना में। अब अट्ठाईस लोग हो गए तो कितना करेंगे, देखो पहले इस जीरो से जीरो कैंसिल कर दीजिएगा, इस चौदह से ये चौदह कैंसिल कर दीजिएगा। अब यहाँ एक बचा है दस हो गई, पाँच से ये दस कटेंगे दो हो जाएंगे इधर, ठीक है। एक सौ बारह बचे हुए हैं। अब दो से हम एक सौ बारह भाग लगाएंगे, पाँच दो नहीं दस, एक बचा और <clears throat> इधर हो गए बारह, दो छंगा बारह, छप्पन हो गए। अब अट्ठाईस काटेंगे, अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन, दो हुए। तो हमारा निकल के जो आया दिन है वो दो दिन आ गए हैं, मतलब ऑप्शन ए इसमें सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक दुकान में पेंसिल, पेन तथा कॉपियां दस अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात में है। यदि दुकान एक सौ बीस पेंसिल हो, ठीक, दुकान में एक सौ बीस पेंसिलें हों तो कॉपियों की संख्या कितनी है। चलो दोस्तों इसे भी करता हूं। क्या करेंगे सबसे पहले देखो इसे, जो यहाँ पे अनुपात दिया है पेंसिल का पेन तथा कॉपियां, आपसे सिर्फ कॉपियों की संख्या पूछी और किसी की नहीं पूछी है। किसकी पूछी गई, कॉपियों की संख्या। तो कॉपियों की ही संख्या आपको निकालनी है। किस तरीके से देखिएगा, जो एक सौ बीस क्या पेंसिल है और यहाँ पेंसिल का अनुपात कितना दिया हुआ है, देख लो दस दिया है, तो एक सौ बीस बटा दस लिख देंगे, ठीक है। और कॉपियों की संख्या निकलवाई है, कॉपियों की संख्या कितनी है यहाँ पर, तीन है, देखिए अनुपात में तीन है। इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया। अब यहाँ बारह बचे और तीन बचे हैं, ठीक, बारह इंटू थ्री। हाँ, और पेन का यहाँ पे कोई रोल नहीं दिया गया है, पेन का देखिए आप पेंसिल और कॉपियों के अनुपात है जो, ठीक है, तो इसी में पूछा गया आपस में कि कॉपी की संख्या कितनी होगी पेंसिल और कॉपी से लेकर। तो हम बारह और तीन का जब गुणा कर देंगे तो हो जाएगा जाकर छत्तीस, कितना होगा जाके छत्तीस। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन ए इसमें मैच कर रहा, ऑप्शन ए इसमें सही है। अगला प्रश्न है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने तीस परसेंट मत लेकर सोलह मतों से हार गया, कुल कितने मत पड़े हैं। ठीक, इसमें पूछा गया कुल कितने मत पड़े हैं। तो क्या करेंगे, माना कि कुल पड़े मतों की संख्या x है, क्या पहले x मान लेते हैं, ठीक है। अब ये टोटल मान लो हंड्रेड परसेंट वोटिंग थी हंड्रेड परसेंट की, उसमें तीस परसेंट मत लिए उसने, तीस परसेंट से मत लिए तो मतलब सत्तर परसेंट मत पड़े थे दूसरे किसी पक्ष में। दो उम्मीदवार थे, पहले ने तीस परसेंट मत प्राप्त किए हैं तो दूसरे ने सत्तर किए होंगे, ठीक है, ये क्लियर हुआ। और एक चीज देखिएगा आप, जो इधर हमने एक्स माना था <clears throat> मतों की संख्या कोई क्लियर तो है नहीं कि इतने मत पड़े हैं, तो हमने एक्स का कितना सत्तर परसेंट, क्योंकि तीस परसेंट मत उसने दिए तो सत्तर परसेंट दूसरे ने प्राप्त किए हैं, ठीक है। और इधर हम कर लेंगे माइनस कितना एक्स इंटू तीस परसेंट, क्यों वोट तो इतने ही, इस एक को तीस परसेंट मिले, एक को सत्तर परसेंट मिले हैं, बराबर। यहाँ दे रहा है कि सोलह मतों से हार गया, कितना सोलह सौ, तो सोलह सौ लिख लेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब देखिएगा एक्स का जब सत्तर परसेंट निकालेंगे तो हम ये कितना आ जाएगा, अब परसेंट निकाल के लिखेंगे यहाँ पर एक्स गुणा सत्तर बटा सौ, ठीक है, सत्तर परसेंट हो गया, माइनस एक्स गुणा तीस, क्योंकि दूसरे प्रत्याशी को तीस परसेंट मिले हैं इस वजह से, बराबर कितने हैं सोलह सौ के, टोटल इतने मतों से आ रहा है। तो यहाँ इस जीरो से पहले ये जीरो कैंसिल कीजिएगा, इस जीरो से इस जीरो कैंसिल कर दीजिएगा, ठीक है। अब सात का गुणा एक्स हम करेंगे सात एक्स हो गए, तीन का करें तीन एक्स हो गए हैं। इधर नीचे एलसीएम जब लेंगे तो एलसीएम कितना होगा जाके आपका दस हो जाएगा एलसीएम। तो यहाँ सात एक्स, ठीक है, सात एक्स हुए, यहाँ माइनस थ्री एक्स हुए हैं। जब सात में से थ्री एक्स घटाएंगे तो कितना हो जाएगा जाकर फोर एक्स, ठीक, और यहाँ चार एक्स बटे दस हो गए हैं। ये बराबर कितने के है सोलह सौ के है, ठीक है, सॉरी सोलह हज़ारों के बराबर, हम सोलह सौ बोल रहे हैं यहाँ पे भी सोलह हज़ार मत आए, ठीक है। अब दस का गुणा हम सोल इधर सोलह हज़ार में कर देंगे, ठीक है, चार एक्स बराबर कितने सोलह हज़ार थे तो एक जीरो और बढ़ जाएगी, चार जीरो हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक, चार एक लाख साठ हज़ार। अब चार का भाग लगा देंगे सोलह में, चार चौक सोलह, तो एक्स बराबर कितना हुआ चालीस हज़ार हो गया जाके आपके टोटल, ठीक है, चालीस हज़ार जो कि एक्स का मान दिया हुआ है, चालीस हज़ार आपका ऑप्शन डी में मैच कर रहा है। अगला प्रश्न है ए माइनस बी बराबर वन हो, ठीक है, तो A cube minus B cube minus three A B होगा। तो यहाँ हम क्या करेंगे, ए माइनस बी का आपको दिया बराबर एक, तो A cube minus B cube, तो यहाँ <clears throat> ए माइनस बी क्यू, ठीक है, इस तरीके से लिख लेंगे ए माइनस बी क्यू बराबर एक, ठीक है, हमने लिख लिया अभी ए माइनस बी बराबर ये है। एक बार पुनः फिर देखिएगा, ए माइनस बी बराबर एक दिया ही है, तो हमें सीधा सीधा इसका क्यूब कर देना है ए माइनस बी का, तो ए माइनस बी का हम क्यूब कर लेंगे, ठीक है, और इधर एक है ये दिया हुआ है, देखो ए ए माइनस बी बराबर एक, और कुछ नहीं नया कर रहा हूँ। तो अब इसका ए माइनस बी का होल क्यूब आपने पढ़ा होगा, क्या होता formula, A cube minus B cube minus three A B, ठीक है, कोष्टक है आपका ए माइनस बी। अब यहाँ सिर्फ सीधा मान रख देंगे A cube minus B cube का, तो ये आपका पूछा क्या गया A minus B cube minus three A B पूछा गया है, तो यहाँ ए माइनस बी का जब मान रख देंगे कितना दिया हुआ है एक दिया हुआ, तो यहाँ गुणा करके एक लिखेंगे, ठीक है, एक लिख दिया हमने। अब एक को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो इधर हो जाएगा आपका A cube minus B cube minus three A B, ठीक, बराबर कितना हुआ है कि आपका एक हो गया, ठीक है, ये गुणा है, दूसरी साइड पहुंचेगा एक हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना हुआ एक, जो कि ऑप्शन सी में मैच कर रहा है। अगला है, यदि दो संख्याओं का महत्तम समावर्त ग्यारह है और लघुत्तम समावर्त सत्तर सौ है, यदि उनमें एक संख्या दो सौ पचहत्तर दूसरी संख्या क्या होगी। चलो दोस्तों इसे भी देखिएगा। आपने एक फॉर्मूला जरूर पढ़ा होगा, जब भी एलसीएम एचसीएफ पढ़ा है तो उसमें जब भी दूसरी संख्या पूछी जाती है तो होता है एलसीएम यानी कि लासा गुणा मासा यानी कि एचसीएफ, ठीक है, बटे क्या हो जाएगा इधर, ठीक है, मतलब बराबर हो जाएगा पहली गुणा दूसरी संख्या, यही होता है। लेकिन हमें क्या निकालना, दूसरी संख्या, तो पहली संख्या हम बटे में लानी पड़ती है दूसरी संख्या की, तो यहाँ दूसरी संख्या लिख देंगे, ठीक है, पूरी दूसरी संख्या बराबर पहली संख्या, एलसीएम गुणे एचसीएफ अपॉन पहली संख्या बराबर दूसरी संख्या, ठीक है। वैसे सीधा सीधा फॉर्मूला होता है लासा गुणे मासा बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। जब हम दूसरी संख्या निकालते हैं तो पहली संख्या बटे में भेज देते हैं। चलो ये बात तो फॉर्मूला ही रही, अब क्वेश्चन पे आते हैं अपने। क्वेश्चन कहता है दो संख्याओं का महत्तम समावर्तन एचसीएफ, तो एलसीएम एचसीएफ का क्या होता है, गुणा होता है, गुणा कर देंगे, और लघुत्तम समावर्त सतहत्तर तो सतहत्तर सौ कर देंगे इधर, ठीक है। और किसके बराबर है ये, ये बराबर है पहले एक संख्या यानी कि दो सौ पचहत्तर बटे है, दूसरी संख्या पूछी दो सौ पचहत्तर, दूसरी संख्या है पता नहीं तो हम एक्स मान लेंगे दूसरी संख्या, ठीक। अब इसे हम काटते हैं दो सौ पचहत्तर को और सतहत्तर सौ को, जब काटेंगे सबसे पहले हम इसे काट देते हैं, यानी कि पाँच से काटते हैं, ठीक है, काटो ग्यारह पंचे ग्यारह सौ सतहत्तर, ठीक है, और इधर हुए हैं पचम पच्चीस, बचा दो पचम पच्चीस पचपन हुआ, ठीक है, ये सात सौ हो गया। अब फिर पाँच से काटेंगे ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पंचे पचपन, ठीक, तो इधर कितना हुआ जाके आपका सात सौ बटे पाँच। अब इसे आगे देखिएगा, ठीक है दोस्तों, देखिएगा एक बार पुनः फिर देख लीजिएगा कितना हुआ। देखो जब इधर आपके सतहत्तर सौ बचे थे, ठीक है, सतहत्तर सौ, और इधर नीचे थे दो सौ पचहत्तर, तो सबसे पहले हमने क्या किया था, इसे ग्यारह से काट दिया था, ग्यारह दूनी बाईस, इधर पाँच बचे, ग्यारह पंचे पचपन, ठीक है, तो यानी पच्चीस हो गई। और यहाँ पे जब काट देंगे इसे तो हो जाएंगे ग्यारह सत्ते सतहत्तर, यानी सात सौ बटे पच्चीस हो गया इधर, और इधर आपका ग्यारह है, तो सात सौ में जब पच्चीस का हम भाग लगा देंगे इस तरीके से, देख लीजिएगा, स्क्रीन छोटी पड़ जाती है, कोई बात नहीं। सात सौ में, ठीक, इधर ग्यारह है आपके, और पच्चीस का जब भाग लगाए देंगे, पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस दूनी पचास, यानी बीस बचे, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस चौको सौ हो गए, ठीक है, यानी कि पच्चीस अट्ठे दो सौ हो गए यहाँ पे, तो अट्ठाईस हो गए आके अट्ठाईस गुणा ग्यारह, ठीक, जब अट्ठाईस का गुणा ग्यारह हम करेंगे जाके तो आपका ये बन जाएगा तीन सौ आठ, जो कि ऑप्शन डी मैच कर रहा है इसमें, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात पाँच अनुपात तीन है, यदि लंबाई चौड़ाई से छह मीटर अधिक हो तो भूखंड का क्षेत्रफल क्या है।
देखिएगा क्या करेंगे इधर, जो इसकी जो पहले मान लेंगे, ठीक है, माना कि लंबाई फाइव एक्स है, अनुपात में दिया हुआ तो इसे लंबाई को मान लेंगे फाइव एक्स और चौड़ाई को मान लेंगे थ्री एक्स, ठीक, मान लिया। अब क्या कह रहा है कि आयताकार भूखंड की लंबाई, इधर देखिएगा ये रहा भूखंड की लंबाई, आयताकार भूखंड की लंबाई चौड़ाई में अनुपात इतना है, यदि लंबाई चौड़ाई छह मीटर देखो क्या हो, चौड़ाई से लंबाई हो कितनी, छह मीटर देखो, छह मीटर की बात कही गई है अधिक हो, तो इसे हम इस तरीके से लिखेंगे five x minus three x. क्यों लिखेंगे, क्योंकि प्रश्न कह रहा है कि लंबाई चौड़ाई छह मीटर अधिक हो, तभी तो निकालेंगे, छह मीटर अधिक होगी तो छह मीटर इधर कर देंगे इधर। अब पाँच एक्स में ते हम थ्री एक्स घटा देंगे तो मेरे पास बचेगा आकर दो एक्स, ठीक, दो एक्स बराबर छः, तो एक्स दो में छः का जब भाग लगा देंगे तीन बार तो एक्स का मान निकल के आएगा आपके पास तीन। एक बार पुनः देख लीजिएगा क्वेश्चन पढ़ के फिर बता रहा हूँ आपको। एक आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात पाँच अनुपात तीन है। जब भी कोई अनुपात दिया हो क्वेश्चन में तो इसे हम एक्स मान के ही करते हैं, पाँच एक्स और तीन एक्स, ठीक है, दोनों ये अनुपात दिए हुए हैं। अब प्रश्न यहां से पढ़िए, यदि लंबाई चौड़ाई से, क्या लंबाई के यदि चौड़ाई छह मीटर अधिक है, चौड़ाई छह मीटर अधिक है, तो यहाँ हमने क्या ये मान लिए एक्स करके, ठीक है, तो हम क्या माइनस कर देंगे five x minus three x बराबर छः, ठीक है। अब पाँच एक्स में तीन एक्स घटा देंगे तो हमारे पास बचेगा दो एक्स बराबर छः। जब यहाँ से दो का भाग छः में लगा देंगे तो एक्स बराबर निकल कितना आएगा तीन, एक्स का मान तीन निकल आया है। तो भूखंड का क्षेत्रफल क्या है, यहाँ क्षेत्रफल पूछा गया। जब भी क्षेत्रफल निकालना होता तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है। तो पहले हम इसकी जो चौड़ाई लंबाई है ये पूर्णतः निकाल लें। अभी एक्स में दी हुई है, एक्स का मान निकल के आया आपके पास तीन, ठीक है। तो फाइव एक्स है, पाँच में गुणा कर देंगे तीन का तो निकल हो जाएगी ये पंद्रह आपका, ठीक है। इधर आपको थ्री एक्स तीन का गुणा तीन करेंगे तो ये निकल के आएगी नौ। क्या चीज निकल के आएगी, ये जो चौड़ाई निकलेगी वो नौ सेंटीमीटर निकलेगी और लंबाई निकलेगी पंद्रह सेंटीमीटर। यही देखो क्वेश्चन दिया हुआ और हमने एक चीज मानी थी। अब भूखंड आयताकार का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। जब पंद्रह का गुणा हम नौ में कर देंगे तो हो जाएगा पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस, ठीक है, एक सौ पैंतीस वर्ग मीटर, वर्ग मीटर निकल के आएगा। तो इसका ऑप्शन ए हमारा सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि किसी कोड भाषा में ह्यूमिडिटी को ह्यूमिडिट, ठीक है, क्या ह्यूमिडिट लिखा जाए तो उस संकेत भाषा में पॉलिटिक्स को क्या लिखा जाएगा। अब एक चीज आप देखिएगा, ह्यूमिडिटी है, ठीक है, इसको अब क्या इन्होंने किया इस तरीके से आप इन्होंने उठा के इसके पीछे किया, इसको उठा के यहाँ पे इस आगे कर दिया। तो इसमें देखिए क्या है, आपको बता रहा हूँ। देखो पहले ऐसा अगर नंबरिंग कर लें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इसका एच का मान मान लेते हैं एक, ठीक है, एच का कितना है एक मानता हूँ, एक सेकेंड, ठीक है। एच का इधर हमने मान लिया एक, ठीक, एच का एक मान लिया और यू का हमने दो मान लिया यहाँ पर, ठीक है। और <clears throat> एम का मान लिया, एम का मान लिया हमने तीन और आई का मान लिया चार और <clears throat> टी का मान लिया पाँच और वाई का मान लिया छः। तो इसने क्या किया है, ये स्थान बदल दिए हैं, ठीक है। यू है, यू कौन से नंबर पे आ रहा है, यू हमने माना दो नंबर, तो दो इन्होंने दो को पहले लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद एच, एच कौन सा नंबर, एक नंबर पे है, उसके बाद यहाँ एच रखा है, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे दिया है एच। एम हमने कौन से नंबर पे माना है, हमने एम माना तीन नंबर पे, ठीक है। तो ये एम में कोई इन्होंने परिवर्तन नहीं किया, वहीं रखा है। फिर आई, ठीक है, जो ह्यूमिडिटी की आई है, तो इसमें आई, इसमें कौन नंबर माने, चार नंबर पर, ठीक है, तो चार लिख लिए। इधर कितना हुआ कि आई एक और है छः, डबल आई है तो आई इन पास लगा दी छः, छः पे हमने इधर माना था आई को। इधर डी, डी का मान कितना हुआ पाँच है, और टी, टी का मान सात है, ठीक है, टी का मान कितना है सात है, और बाई, बाई का मान कितना आठ है इधर, ठीक है। तो इन्होंने यही स्थान <clears throat> चेंज किए हैं, छः सात आठ हमने माने भी थे इधर, एक बार पुनः देख लीजिएगा। आठ वर्ड हैं जी। तो सबसे पहले हम नंबर सीधी सीधी करेंगे इसकी, ठीक है। एच का मानते एक और यू का मानते दो और एम का मानते तीन, आई का मानते चार, पहली आई पड़ी इसकी, ठीक है। और डी का माना मैंने पाँच, फिर दूसरी आई पड़ी उसका छः, ठीक, पहली आई की तीन है और दूसरी का छः है, ठीक। और सातवें नंबर पे दिया हुआ आपका टी और आठवें नंबर पे दिया हुआ है बाई, ठीक। अब इन्होंने क्या किया है, <clears throat> ह्यूमिडिटी को ह्यूमिडिटी लिख दिया है। तो मतलब यू कौन से नंबर पे आपने माना है, यू माना है इधर दूसरे नंबर पे, तो उन्होंने यू पहले लिख दिया दूसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे लिख दिया, ठीक है। इसी प्रकार से सारे हम अच्छा मिलाते हुए लिखेंगे। तो उन्होंने लिखा है एच को पहले नंबर पे, ठीक है, फिर इधर लिखा है एम, एम को तीसरे नंबर पे, फिर आई को चार नंबर पे, ठीक है, फिर आई फिर पुनः लिख दिया पास में, तो ये हो गई छः नंबर पे, डी का हुआ पाँच नंबर, ठीक, और सा टी का हुआ सात नंबर और बाई का हुआ आठ नंबर, तब ये वर्ड बना जाके। अब इसी प्रकार से इस क्रम को हम लिख लेंगे एक दो तीन चार पाँच छः मान के, ठीक है। तो ये आपके बना जाके छः सात आठ हुए पॉलिटिक्स। अब दो बार दो रखा है, दो पे हमने कितना क्या है यहाँ पर देखो ओ है, ठीक, ओ लिख लेंगे दो पर। फिर उसके बाद एक पे क्या है पी है, तो पी लिख लेंगे, ठीक है। और एल पे क्या है, एल पे तीन है, तीन लिख लेंगे। और आई, आई पे क्या है चार, हमने माने तो चार लिख लेंगे। और टी पे क्या है पाँच है, ठीक है, पाँच पे क्या है टी है, तो टी लिख लेंगे यहाँ पर देखिएगा। और सात, सात पे क्या है सी, सी लिख लेंगे। एक बार पुनः फिर देख लीजिएगा आप यहाँ से देखिएगा जो यहाँ नंबर मान लेंगे इसी प्रकार जो मान यही फॉर्म मान लिया हमने जो पॉलिटिक्स का दिया हुआ है। अब आपको इस फॉर्म में लगाना जो नीचे हमने आपको बताया वहां पर, ठीक है।
ये एक तो हमने मान ली है पॉलिटिक्स की, तो पहले इसने क्या दो माना था, दो नंबर क्या ओ है तो हमने ओ मान लिया, ठीक है। फिर एक नंबर क्या पी है तो पी मान लिया हमने। फिर तीन नंबर है, तीन नंबर क्या एल है तो एल मान ली। चार नंबर क्या आई है तो आई मान ली। छह नंबर क्या है आई है, फिर आई मान ली, पॉलिटिक्स में डबल आई थी, ठीक है। फिर पाँच नंबर क्या है टी है तो टी मान ली। सात नंबर क्या है सी है, सी मान ली। और आठ नंबर क्या है एस है तो एस मान ली। तो क्या गया पॉलिटिक्स, ठीक है। ये कौन सा मैच कर रहा है पॉलिटिक्स, ये ऑप्शन जो दिया हुआ है ए, जो ए मैच कर रहा है इसमें, तो ऑप्शन ए हमारा सही है। इस प्रकार से करेंगे। अगला प्रश्न है, एक आदमी दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खड़ा है, वह वामावर्त 135 घूमता है और दक्षिणावृत्त 225 घूमता है, तो बताइए कि वह किस दिशा में मुंह करके खड़ा हुआ। देखो जब भी वामावृत्त और दक्षिणावृत्त दिया हुआ तो सीधे सीधा करेंगे। इसमें क्या जो ज्यादा दिया है उसमें उसे घटा लेंगे। ज्यादा क्या यहाँ दिया है दक्षिणावृत्त, दक्षिणावृत्त 225 है, जब 225 में तय हम 135 घटा दें तो क्या बचा हमारे पास, पाँच में पाँच क्या जीरो हो गया, इधर बारह बारह में तीन के नौ, यानी नब्बे हो गया, ठीक है। कितना हुआ नब्बे, नब्बे बचा, नब्बे क्या बचा आपका, ज्यादा दक्षिणावृत्त, दक्षिणावृत्त बचा कितना आपका नब्बे। तो आपको पता है जो आपका पूर्व दिशा होता है, इधर पूर्व दिशा, यहाँ पर उत्तर दिशा है आपका, यहाँ पर पश्चिम दिशा है और यहाँ पर दक्षिण दिशा, यहाँ मुंह करके खड़ा है। अब इधर नब्बे, नब्बे डिग्री ऐसा कोण बनाते हैं, ठीक है, कोई भी हो नब्बे, और सीधी लाइन ये एक सौ अस्सी की है, ठीक है। अगर सिर्फ इतना और इतना बना रहे हैं तो ये नब्बे का है। अब यहाँ से नब्बे डिग्री किधर घुमाएंगे, दक्षिणावर्त, ठीक है, दक्षिणावर्त घुमाएंगे यहाँ, जबकि दक्षिण की ओर खड़ा ही है पहले से मुंह करके दक्षिण दिशा में, दक्षिणावर्त यूं घूमेगा इस तरीके से, ठीक है, देखो इस तरीके से घूमेगा। तो ये नब्बे डिग्री घुमाएंगे तो दिशा कौन सी इधर मानी है, पश्चिम, तो पश्चिम दिशा में आएगा, जो कि ऑप्शन बी इसमें सही है, पश्चिम दिशा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न की आकृति, ठीक है, दो मतलब यहाँ क्या किया है इन्होंने, दो गोले दिए हुए, ठीक है, इसे काट लिया है इन्होंने, काट के यहाँ पे नीचे का हिस्सा जो वैसा ही देखो रखा है इन्होंने, और ऊपर वाला जो हिस्सा ये वाला गोला ये पलट के रख दिया यहाँ पे, ठीक। अब इसी प्रकार इसको हम जब काट नीचे वाला हिस्सा तो वैसा ही रखेंगे, ऊपर वाला है इसे हटाएंगे, थोड़ा उल्टा करके जब रखेंगे तो उल्टा करके रखेंगे थोड़ा तिरछा हो जाएगा भाई साहब, ठीक है। ये देखो बिल्कुल सीधा है तो ये तो हो ही नहीं सकता है, ये तो सिंगल है बिल्कुल, ये भी नहीं होगा, ये तो बहुत ही तिरछा है तो ये भी नहीं, लैपटॉप के आकार का है, ये तो बिल्कुल ही गलत है। तो इसमें हमारा ऑप्शन सी मैच सही हो रहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चार मित्र एक आयताकार मेज, ठीक है, आयत के आकार की जो मेज है उसमें बैठे हैं। तो रमेश सुरेश के दाईं ओर है, ठीक है, तो मान लो रमेश कौन है, सुरेश के दाईं ओर है, तो मान लो रमेश हमने यहाँ बैठा लिया, रमेश, ठीक है, और आर से हम लिखें, पूरा तो नाम नहीं लिखेंगे, आर से लिखेंगे रमेश। पहले पढ़ दीजिए, सुरेश के दाईं ओर है तथा महेश लोकेश के बाईं ओर है, ठीक है। कौन से दो मित्र आमने सामने बैठे हैं जबकि लोकेश सुरेश के बाईं ओर है, लोकेश सुरेश के बाईं ओर है। तो इस प्रकार से हमें बैठाना है। मान लो ये एक टेबल पड़ी है, ठीक है, अब टेबल में कह रहा है कि रमेश है सुरेश के दाईं ओर है, तो रमेश को हम कहाँ बैठा दें, मान लो रमेश को मान लो यहाँ बैठा दिया। अब दाईं ओर, दाईं ओर तो इस साइड पे ही होगा, तो यहाँ बैठ जाएगा कौन, सुरेश, ठीक है, ये कह रहा है सुरेश के दाईं ओर है, देखो दाईं ओर भी हो गया। तथा महेश लोकेश के बाईं ओर है, कौन है, लोकेश के बाईं ओर है, तो यहाँ मान लो लोकेश हम बैठा ले दे रहे हैं, तो कौन, महेश है, तो महेश यहाँ पर आ गया है, ठीक है, बाईं ओर है। तो मित्र आमने सामने बैठे हैं जबकि लोकेश सुरेश के बाईं ओर है, लोकेश सुरेश के बाईं ओर है, तो आमने सामने कौन बैठे हैं ये बताइए। तो इसमें आमने सामने जो बैठे हैं इसमें लोकेश और रमेश बिल्कुल आमने सामने बैठे हैं, ठीक है, लोकेश सुरेश के बाईं ओर है, ये तो आमने सामने है नहीं, सीधी बात है, तो आमने सामने कौन से, लोकेश और रमेश हैं, जबकि <clears throat> सुरेश और महेश भी आमने सामने हैं, ठीक है, लेकिन ये लोकेश की बात कही गई तो लोकेश बाईं ओर बताया गया, तो इसमें हमारा ऑप्शन, तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन ए इसमें सही है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सुरेश अनिल से भारी है, ठीक है, कौन है, सुरेश अनिल से भारी है, लेकिन इतना भारी नहीं है जितना कि राजू है। अनिल जयेश से भारी है, कृष्ण सुरेश से भारी है, लेकिन राजू से हल्का है। कौन भारी है, हल्का है सुरेश, ठीक है। इन सभी भारी, इन सब में भारी कौन है, देखिएगा इसे भी। देखो दोस्तों, जब भी इस प्रकार का कोई क्वेश्चन दिखे आपको, ठीक है, तो क्या करेंगे, जो भारी हो या बड़ा हो, तो हम एक लाइन में इस तरीके से ऊपर भारी है बड़ा है तो उसे ऊपर की ओर ले जाते हैं, जो छोटा है उसे नीचे की ओर। अब देखिए इस, इसी फॉर्म में हम लगाएंगे। कह रहा है कि सुरेश अनिल से भारी है, कौन है, सुरेश है जो अनिल से भारी है, लेकिन इतना भारी नहीं है जितना कि राजू है, ठीक है, मतलब सबसे भारी कौन है, राजू, तो यहाँ हम लिख लेंगे राजू है, और किससे भारी है, सुरेश से, तो सुरेश थोड़ा नीचे कर देंगे, ये मतलब भारी राजू और सुरेश हल्का है राजू से, ठीक है। अनिल, अनिल जो है सुरेश से हल्का है, ठीक है, तो अनिल नीचे कर देंगे। अब देखिएगा कह रहा है आगे, अनिल जयेश से भारी है, ठीक है, अनिल जयेश से भारी है, ठीक, कृष्ण सुरेश से भारी है, जयेश से भारी कौन है, अनिल है, तो फिर हम क्या करेंगे, अनिल को थोड़ा ऊपर लगाएंगे और जयेश नीचे ले आएंगे यहाँ पर, ठीक है। और कह रहा है कि राजू <clears throat> सुरेश से भारी है लेकिन राजू हल्का है, राजू हल्का है किनसे, कृष्ण। तो यहाँ लिख लें राजू और किससे, कृष्ण थे, ठीक है। नीचे हो गए कृष्ण, ये राजू ऊपर कर दिए, ठीक। राजू भारी है और कृष्ण थोड़े हल्के हैं, और सुरेश हैं जो, जो कि कृष्ण से हल्के हैं, ठीक। तो इससे इस फॉर्म में लगाएंगे तो ये सही जब तरीका से जोड़ेंगे तो सबसे भारी सबसे पहले ऊपर राजू आएगा, ठीक है। राजू के बाद कृष्ण आएगा, कृष्ण के बाद सुरेश आएगा, ठीक है। सुरेश के बाद अनिल आएगा और अनिल के बाद जयेश आएगा, ठीक है, जयेश। क्यों, देख लीजिए प्रश्न कह रहा है सुरेश अनिल से भारी है लेकिन इतना भारी नहीं है जितना कि राजू है, मतलब राजू यहाँ सबसे भारी कर दिया गया, ठीक है। तो हमने क्या किया, सबसे ऊपर राजू को यहाँ पर बैठा लिया, राजू, राजू के बाद कृष्ण, कृष्ण के बाद सुरेश, सुरेश के बाद अनिल, अनिल के बाद जयेश। अब इन दोनों की आपस में तुलना करेंगे तो मेरा यही क्रम बनेगा। तो सबसे भारी जो इसमें मुझे लग रहा है, लग रहा क्या है, तो वो है ऑप्शन सी राजू, ठीक है। अगर वीडियो समझ में ना आया तो दोबारा फिर आप देख लें एक बार, वीडियो आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से भारी हो गया। अगला है, यदि किसी माह की छह तारीख को मंगलवार है, उसी माह की चौबीस तारीख को कौन सा दिन होगा। तो इसमें देखिएगा दोस्तों क्या करेंगे हम, सबसे पहले यहाँ बाद की तिथि का दिन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो सबसे दोनों तिथियों के बीच के अंतर निकाल लेंगे, कितनी, चौबीस तारीख और छह तारीख। जब हम चौबीस में से छह घटा देंगे तो ये बचेगा जाके आपके पास कितना, अठारह, ठीक है। छह घटा दी, अठारह बचे हैं। और जब भी हम कोई भी दिन पूछा जाता है तो उसका सात का भाग लगा देते हैं, सात दूनी चौदह, जब भाग लगाए चौदह तो इधर आपका शेषफल कितना, चार बचेगा। जो शेषफल बचता है उससे जो दिन दिया उससे आगे जोड़ देते हैं। मंगलवार है, आप चार दिन और आगे जोड़ दे, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार। तो कौन सा दिन पड़ेगा जाके दोस्तों, शनिवार चौबीस तारीख को पड़ेगा जाके, ठीक है। इसी प्रकार से कोई भी कोई प्रश्न आए इसी प्रकार से करेंगे। सबसे सरल तरीका ये, कई एक तरीके और करने के हैं, लेकिन उससे आपको थोड़ा भारी मतलब कठिन लगेगा और आपके समझ में भी नहीं आएगा। अगला प्रश्न है कब समय, ठीक है, क्या कह रहा है, कब समय, मतलब कब जो है समय से संबंधित है, कहाँ, कहाँ मतलब स्थान संबंधित होगा, स्थान मतलब जगह, ऑप्शन इसमें सी सही है। अगला है नदी बांध, क्या नदी बांध, ठीक है, नदी है वो बांध से संबंधित है तो यातायात किससे संबंधित होगा, ठीक है। आप सोच के बताइए क्या होगा, सोचिएगा थोड़ा, है पता है आप भी सोच रहे हो ऑप्शन बी वाहन, जबकि ये गलत है। क्यों गलत है अब सुन लीजिएगा। जिस प्रकार <clears throat> बांध है नदी के प्रवाह को नियंत्रित करता है, जो बहती नदी उसे बांध लगा दी तो बहना बंद हो जाती है, उसी प्रकार जो संकेत के माध्यम है उससे यातायात संकेत। आपने देखा हो ट्रैफिक जब लगी हो तो चौराहों पर जो लाइटें लगी होती है, अगर लाइट रेड जलती तो वाहन वहीं रुक जाता है, ग्रीन जलती तो चलने लगता है। तो इसमें हमारा ऑप्शन ए सही होगा, संकेत। अगर संकेत ना मिले तो वाहन तो ऐसे ही भागते रहेंगे, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये आकृति दी हुई है, इधर देखिएगा आप इस प्रकार से। अब इसे हम जोड़ेंगे, ठीक है, तो जोड़ेंगे किस प्रकार से, पहले इसे मिलाएंगे छोटे वाले, फिर इसे मिलाएंगे, फिर इसे मिलाएंगे, इसे मिलाएंगे और ऊपर से ऐसा कर देंगे, ठीक है। इसका भी हम दिखा रहे हैं आगे पार्ट ये दिया हुआ है, देखो। तो आप देखिएगा उसे जोड़ेंगे तो कौन सा बनेगा जाके, ये देखो पूरा मिला हुआ मैच कर रहा है, ये तो मिलेगा नहीं, ठीक है। और ये बिल्कुल ऐसा दिया जबकि लाइन तो ऐसी उसमें है, तो ये तो बिल्कुल कैंसिल हो गया। ये ठीक उल्टा दिया तो बिल्कुल कैंसिल है, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा बिल्कुल, ठीक है। अगला है, यदि कमल कहता है कि रवि की माँ मेरी माँ की इकलौती पुत्री है, क्या कहता है कि रवि की माँ मेरी माँ की इकलौती पुत्री है, तो कमल रवि से किस प्रकार संबंधित है। देखिएगा आपको थोड़ा फिगर बना के बता रहे हैं, ये है रवि, ठीक है, रवि की माँ मेरी माँ की इकलौती पुत्री है, ये रवि की माँ है, ठीक है, ठीक, ये किसकी, रवि की माँ है, इकलौती पुत्री है, ठीक है, ये माँ मतलब एम लिख दी है मैंने माँ, ठीक है, इकलौती पुत्री है, क्या है, पुत्री है इनकी माँ की, तो ये रही है, ठीक है, माँ की पुत्री। तो कमल रवि से किस प्रकार संबंधित है, ठीक है, तो ये यहाँ पर ये कमल रहा है, ठीक, कमल जो कमल है तो ये बन जाएगा जाके, अगर ये इसकी माँ है, ये माँ की इस बेटी है मतलब, तो ये क्या हो जाएगा जाके, कमल रवि का मामा है, ठीक है, जबकि माँ कमल की बहन है, कौन है, माँ है कमल की बहन है, तो ये मामा हुआ जाके, जो कि ऑप्शन में है ही नहीं, तो ऑप्शन डी इसमें सही होगा, ठीक है, जो कि मामा बनेगा जाके। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा है, अगर अच्छा लगा हो तो आप अपने सभी मित्रों को शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करते समय पास में आएगा बेल आइकन बन के उसे ऑल पर जाकर प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। चलो दोस्तों, फिर मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।